जी आप ये बताइए, देखिए बजट एक वो पड़ाव होता है जब लोग चर्निंग भी करते हैं, वेट कर रहे होते हैं कि अच्छा बजट आ जाए फिर थोड़ा सा पोर्टफोलियो में कुछ करेंगे। तो जो सेक्टर चल रहे थे वो तो लगता है कि थोड़े थोड़े प्रॉफिट टेकिंग दिखाएंगे ही, रेलवे, पावर, पीएसयू वाला जो खेमा है। यहाँ से बजट के लिहाज से आपको कुछ दिख रहे हैं, कुछ जहां पर ग्रीन शूट्स दिख रहे हो कुछ नए सेक्टर्स में?
बिल्कुल, आफ्टरनून। तो हमें लगता है I think जो एग्रीकल्चर का एक प्रावधान किया है, I think that is a substantial one. और दूसरा I think जो कैपिटल स्पेंड्स होंगे इकोनॉमी में 11.1 लाख करोड़ के, water waste management is one sub segment within infra जो हमारे हिसाब से I think काफ़ी अच्छा कर सकता है, क्योंकि that is a genuine concern not just for India, globally as well.
जी,
दूसरा आप देखें जो लॉजिस्टिक्स और गोल्ड कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर है, अगर आप एग्रीकल्चर को प्रावधान दे रहे हैं विद अ 1.5 लाख का बजट, तो कहीं ना कहीं I think जो इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट्स है एग्रीकल्चर को लेके, प्रोड्यूस हो और अदरवाइज, I think वहाँ पे I think काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ उभर के आ सकती है।
करेक्ट,
सो लॉजिस्टिक्स और quasi logistics as a space can do well. और तीसरा I think oil and gas, I think let's not forget कि जो ऑयल मिनिस्टर साहब के स्टेटमेंट्स आए थे बिफोर बजट, काफ़ी एनकरेजिंग है in terms of the spends that will happen. तो इसमें अगर आप फ्रंट लाइन छोड़ के जो दूसरी पायदान पे कंपनीज हैं, जो ई एन पी में है, एक्सप्लोरेशन में है, uh, वो शायद अच्छा कर सकती है in terms of both investment जो एक्सेलरेटेड आ सकती है and the output that can come.
ठीक है। चलिए हमारे दर्शक आपको और ज़्यादा बोलेंगे, एक एक नाम भी शेयरों का ले लीजिए इसमें से।
<laughs> बिल्कुल, तो सेलान एक्सप्लोरेशन एक एग्जांपल हुआ आउटसाइड the top companies, क्योंकि इनके जो तीन ब्लॉक्स हैं ऑयल ब्लॉक्स, वहाँ से एक सब्सटेंशियल ड्रिलिंग हो चुकी है and the output that will come through specifically from these three blocks are going to be substantial. दूसरा आप देखें जो एक्सपेक्टेशन है in terms of pricing is expected to remain largely stable, और इसलिए जो ऑपरेटिंग लेवरेज हो सकता है रेवेन्यूज़ को लेके, मार्जिन्स को लेके, ये काफ़ी बेहतर हो सकता है। जहाँ तक कोल्ड चेन लॉजिस्टिक्स का सवाल रहा है, एक बहुत क्लियर डिस्क्लेमर देता हूँ, ये स्टॉक मेरे पर्सनल होल्डिंग में और क्लाइंट्स को बताया गया है। Snowman Logistics is something that can be genuinely looked at and their parent as well, Gateway Distriparks. एक जेन्युइन नीड है और मैं इकोनॉमिस्ट में एक आर्टिकल पढ़ रहा था just a week back and they said India can emerge as a food super power as well अगर हमने इंफ्रास्ट्रक्चर ब्लॉकेज जो है उसको बराबर एड्रेस किया।
ठीक है।
स्नोमैन एसेट लाइट मॉडल है, पैलेटाइजेशन बढ़ा रहा है, प्रमोटर स्टेक बढ़ा रहे हैं और गेटवे के लिए I think जो dedicated western freight corridor functional हो जाएगी अगले दो तिमाहियों में, I think that can be a huge positive.
बहुत काफ़ी अच्छा।
जी, इस रिकवरी पे आ, क्योंकि अब आधा घंटा ही आ, बचा है, कितना भरोसा किया जाए और आ, कोई बीटीएसटी आइडिया है तो वो भी बताइए।
तो I think market में जो बजट के दौरान एक वॉलेटिलिटी थी और उसके बाद जो रिकवरी बनी, तो हमें लगता है भरोसा करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में जो भी uh, एक बजट को लेकर रिएक्शन था वो already traders point of view से ऑलरेडी आ चुका है।
अब जो दूसरा रिएक्शन आना है वो ये होना है कि फाइन प्रिंट के बाद अगर किसी सेक्टर स्पेसिफिक कोई चीज़ें हैं तो उसके चलते वो पर्टिकुलर सेक्टर तक सीमित रहेगा या स्टॉक तक सीमित रहेगा। तो हमें लगता है ब्रॉडर मार्केट में जो एक डिप लेनी थी वो ऑलरेडी ले ली, नीचे के लेवल पे वापस बाइंग बनी है, तो हमें लगता है यहाँ से कंफर्ट रहेगा मार्केट में और मार्केट यहाँ से वापस अपने एक नॉर्मल बिहेवियर को लौटते हुए दिखेगा। हमें लगता है कि अगले एक दो दिन में वापस से मार्केट में स्टेबिलिटी आते हुए दिखेगी एंड then market अपनी चाल ऊपर की तरफ वापस कंटिन्यू करेगा। इंपॉर्टेंट लेवल जो ध्यान रखना है वो 24,200 का लेवल जो आज के ऑलमोस्ट लो बने वो लेवल को ध्यान रखें। अगले एक दो दिन में अगर वो लेवल नहीं टूटता है तो ये मार्केट में अब एक नियर टर्म के हिसाब से वो बॉटम बन चुका है एंड then market में जैसे ही चौबीस छः सौ पचास क्रॉस होगा तो ये मार्केट वापस नए ऑल टाइम हाई की तरफ भी बढ़ते हुए दिख सकता है। आ, यहाँ पे हमें लगता है सेक्टर जहाँ पे कंटिन्यूटी बनी हुई उसमें एफएमसीजी एक सेक्टर यहाँ पे पसंद आ रहा है और दूसरा हमें मिड कैप IT stocks अभी भी पसंद आ रहे हैं। जिस तरीके से आ, पूरे वॉलेटाइल मार्केट में भी IT mid cap IT as well as FMCG ने एक आउट परफॉर्मेंस दिखाया है, हमें लगता है यहाँ एक कंटिन्यूटी रहेगी। तो एफएमसीजी में हमें लगता है tata consumer के साथ जाना चाहिए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाइंग एक्शन देखने को मिला है। B T S T point of view से भी लिया जा सकता है और अगर किसी को पोजिशनल ट्रेड लेना है तो यहाँ पे 1300 1320 तक के अपसाइड के टारगेट के लिए tata consumer में बाय किया जा सकता है। यहाँ पे स्टॉप लॉस जो रखना होगा करीब होगा 1220 के आसपास। दूसरा स्टॉक हमें लगता है IT space में LTTS, ये स्टॉक को यहाँ पे बाय किया जा सकता है। वीकली अगर चार्ट पे देखें तो लास्ट दो वीक की गिरावट को इसने रिकवर किया है और ये वीक में जिस तरीके से कैंडल बनते हुए दिख रहा है हमें लगता है यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट 5250 की तरफ आते हुए दिख सकते हैं। तो LTTS पे भी बाय करने की सलाह है। यहाँ पे स्टॉप लॉस हम सजेस्ट करेंगे करीब 5070 के आसपास। और तीसरा स्टॉक जो पसंद आ रहा है वो है एस्कॉर्ट का। आ, हमें लगता है कि जिस तरीके से रूरल पे फोकस है तो एस्कॉर्ट एक बेनिफिशियरी रहेगा और इसमें जिस तरीके से एक फॉलिंग चैनल का ब्रेकआउट डेली चार्ट पे बना है तो एस्कॉर्ट पे भी BTST किया जा सकता है या positional trade point of view से भी 4200, 4250 के अपसाइड के लिए एस्कॉर्ट्स पे बाई किया जा सकता है। स्टॉप लॉस रखेंगे हम करीब 4080 के आसपास।
ओके, तो ये तीन स्टॉक्स जो हैं राजेश जी की तरफ से आते हुए एस्कॉर्ट्स में शानदार रिकवरी आई है। एक डिप ज़रूर मारा था इसने, पर जी हाँ, जिस तरीके से पूरी कंजम्पशन थीम प्ले कर रही है, एस्कॉर्ट्स भी रूरल मार्केट्स में इसका बेनिफिशियरी रह सकता है और अच्छी रिकवरी वहाँ पे। पर सुदीप, अब आपसे समझना चाहेंगे, आप कैसे देख रहे हैं इस रिकवरी को और आपने कौन से स्टॉक्स ट्रैक किए और साथ ही कोई आपके BTST ideas भी वो भी शेयर कीजिए।
जी सृष्टि, सृष्टि मुझे लग रहा है जो हिसाब से मार्केट में जो मोमेंटम जो बाइंग लोअर लेवल से आया है और वहाँ पे काफ़ी सेक्टर्स है जैसे एफएमसीजी है, IT है और साथ ही साथ फार्मा में भी एक अच्छा रुझान आया है लोअर लेवल से। तो मुझे लग रहा है यहाँ पे फार्मा में डॉक्टर रेड्डी पे एक ध्यान दिया जा सकता है कि अगर हम वीकली चार्ट पर देखें तो जो हिसाब से पिछले चार पाँच वीक से higher top higher bottom formation हो रहा है तो वहाँ पे डॉक्टर रेड्डीज़ में एक बाई किया जा सकता है सिक्सटी सेवन फिफ्टी के स्टॉप लॉस से सेवन सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड के टारगेट के लिए।
दूसरा स्टॉक मुझे जो पसंद आ रहा है वो है पावर स्पेस से NTPC. NTPC में भी पिछले पाँच हफ्तों से एक कंसोलिडेशन देखा गया था और वो कंसोलिडेशन में से एक ब्रेकआउट आ रहा है, तो मुझे लग रहा है NTPC को भी बाय किया जा सकता है थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव के स्टॉप लॉस से थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी फाइव के टारगेट्स के लिए।
ओके, तो NTPC और डॉक्टर रेड्डीज यहाँ पे नज़र रखिए। पर सुदीप, आपने काफ़ी अच्छा पॉइंट हाईलाइट किया। मैं कुछ फार्मा काउंटर्स को देख भी रही थी और उनमें ज़बरदस्त रिकवरी आई है। um, एक काउंटर पे आपसे खास तौर से राय चाहिए, वो है एस्ट्राजेनेका फार्मा, क्योंकि आज एक खबरों के दम पे भी था। देखिए पूरे बजट में फार्मा के लिए बहुत सिलेक्टेड न्यूज़ आई, जहाँ पे आ, तीन कैंसर ड्रग्स के जो कस्टम ड्यूटीज़ थे उनको अब हटा दिया गया है। उनमें से एक ब्रेस्ट कैंसर की भी दवा थी जो कि एस्ट्राजेनेका फार्मा इंडिया में इसको सप्लाई करता है। काफ़ी अच्छा मूव ऑलरेडी है सुदीप। अगर किसी ने इंट्राडे के लिहाज से यहाँ पे एंटर किया हो, क्या ये सही मौका है निकलने का, या भी आप मूव थोड़ा और कंटिन्यू हो सकता है?
जी नहीं, मुझे लग रहा है यहाँ पे रुकना चाहिए। अगर किसी ने इंट्राडे पर्सपेक्टिव से लोअर लेवल पे ख़रीदा है या फिर कोई ऑलरेडी लोअर लेवल से ख़रीद के कोई होल्ड कर रहा है, तो यहाँ पे स्टॉक का जो ट्रेंड है, अगर आप डेली पे ना या इंट्राडे पे ना देखें और वीकली पर्सपेक्टिव से देखें तो लंबी अवधि का जो ट्रेंड है काफ़ी पॉजिटिव है और मुझे लग रहा है ये एक बाय ऑन डिप्स स्टॉक है और यहाँ पे एक फ्रेश मोमेंटम बनता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो मुझे लग रहा है यहाँ छः हज़ार आठ सौ जब तक ये स्टॉक होल्ड करता है तब तक यहाँ पे ऊपर की तरफ seventy four hundred, seventy six hundred अगले कुछ दो से तीन हफ्तों तक आ सकता है। तो एक इसके एक इंट्राडे नहीं लेकिन पोजिशनल ट्रेड मान के चले और यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम है। और क्योंकि पिछले सात आठ दिन से जब ये स्टॉक में गिरावट आ रही थी थोड़ी थोड़ी, तो वहाँ पे वॉल्यूम्स कम थे और आज जब एक रिबाउंड आया है लोअर लेवल से तो वो वॉल्यूम बैक्ड है। तो मुझे लग रहा है on an up trend volume backed अगर कोई मूव हो रहा है तो वहाँ पे और अगले कुछ दिनों के लिए एक मोमेंटम हमें देखा जा सकता है। तो इसमें बने रहे एस्ट्राजेनेका में और यहाँ पे कुछ और अच्छा बढ़िया अपमूव आ सकता है।
ठीक है, एस्ट्राजेनेका को लेकर ये व्यू। ध्वनि पटेल हमारे साथ जुड़ गई हैं। ध्वनि, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। आप बताइए, आपके स्टॉक्स कौन से हैं, कहाँ पर आपको मौके दिख रहे हैं?
गुड आफ्टरनून। सबसे पहले तो अभिषेक जी मैं एक अपडेट देना चाहूंगी। हमने बजट डेट के हिसाब से Avanti Feeds को पिक करा था।
जी बताइए।
एक्वाकल्चर पे हमारा वहाँ पे पॉजिटिव नजरिया बन रहा था, तो उसका टारगेट अचीव हो चुका है। और कल ही हमने ऑप्शन के जरिए भी यहाँ पे हमने एफएमसीजी सेक्टर में गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स को भी हाईलाइट करा था। उसका भी ऑप्शन जो हमने बीस रुपए में सजेस्ट करा था वो आज डबल हो चुका है, चालीस रुपए का हाई बनाया है स्टॉक ने, तो वहां पे भी हमारा जो टारगेट है वो अचीव हो चुका है। तो दोनों ही कॉल्स यहाँ पे पॉजिटिव मोमेंटम बनाए रखे थी। अब जो नेक्स्ट यहाँ पे बाइंग एक्शन हमें बनता हुआ दिख रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे आयरिस लाइफ साइंस का स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है। आयरिस लाइफ साइंस के अंदर अगर आप देखें तो फॉर्मेशन इसका जो है यहाँ पे बुलिश साइड का स्ट्रक्चर ब्रॉडली देखने को मिल रहा है। कंसोलिडेशन जोन डेफिनेटली अभी स्टॉक यहाँ पे फेस कर रहा है यहाँ पे आयरिस लाइफ साइंस के अंदर। तो यहाँ पे जो ब्रेकआउट है उसके बाद स्टॉक के अंदर फर्दर बाइंग एक्शन एक तक का देखने को मिलेगा और स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 1020 का लेके चलना है। 1090 के बाद फर्दर इसके अंदर जो है वो यहाँ पे एक मोमेंटम पॉजिटिव साइड का और यहाँ पे बनता हुआ दिखेगा, बट फर्स्ट टारगेट यहाँ पे वो लेके चलेंगे। दूसरा जो है वो kajaria ceramics में है। ओवरऑल यहाँ पे अगर हम आज के सत्र में देखते हैं तो पिछले तीन दिनों से यहाँ पे कांस्टेंट बाइंग एक्शन भी देखने को मिला है और ये फर्दर आपको कंटिन्यू होता हुआ दिखेगा। इनफैक्ट जब मैंने पीसीआर को ये कॉल भेजा था तब करीब 1400 का भाव चल रहा था, जो बढ़ के अभी 1420 हो चुका है। तो मैं लेवल्स को यहाँ पे थोड़ा सा रिवाइज करना चाहूंगी। ऊपर की तरफ जो टारगेट है उसको हम रिवाइज करके यहाँ पे 1510 का कर रहे हैं और स्टॉप लॉस जो पहले हमें यहाँ पे 1355 का लगाना था वो हमने यहाँ पे रिवाइज करके हम अब यहाँ पे 1390 का यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाते हैं। और स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, kajaria ceramics हमने अपने क्लाइंट्स को भी रिकमेंड करा है 1400 के भाव पे।
ठीक है, kajaria ceramics यानी कि जो होम इंप्रूवमेंट वाला जो सेगमेंट है, कहीं ना कहीं रियल एस्टेट के एंसिलरी प्ले है, वहां पर हम देख रहे हैं कि बाइंग हो रही है और वो आपको नोटिस कराया है ध्वनि ने।